प्रतीक ने की दिव्या को समझाने की कोशिश नेहा के सपोर्ट में आए प्रतीक क्या प्रतीक के समझाने पर दिव्या मांगेगी नेहा से माफी एक बॉस OTT के घर में नेहा भसीन के इनरवेर को लेकर एक बाद फिर से चर्चा शुरू हो चुकी है जहां इस बार प्रतीक दिव्या को समझाने की कर रहे है कोशश जहां पर प्रतीक दिव्या से कहते है कि तुमने नेहा के कपड़ों को लेकर डिस्कस्टिंग कहा था जो कि तुम्हें सभी के सामने नहीं कहना चाहिए था जहाँ पर दिव्या प्रतीक से कहती है कि नेहा ही थी वो जो मूस के कपड़ों को लेकर हर बात सभी के सामने जा जाकर कहा करती थी कि इसके कपड़े वाश्रूम में क्यों बड़े होते हैं तो अगर वो गलत नहीं था तो ये भी गलत नहीं है जहाँ पर प्रतीक कहते हैं कि हर बार ऐसा नहीं होता दिव्या, कुछ चीज़े लोगों को बहुत बुरी लगती है, उस वक्त निहा ने वो चीज़े कही थी जो के गलत थी, लेकिन अब तुम वो सभी चीज़े करकर तुम भी वही कर रही हो, जहाँ पर दिव्या प्रतीक से कहती है कि तू तो हर बार सिक नेहा की ही साइड लेता है और इस बार भी तू वही कर रहा है, तुझे वो कभी गलत दिखती ही नहीं है, तेरे लिए हमेशा ही मैं गलत हूँ, जहाँ पर प्रतीक कहते हैं कि वो यहाँ पर साइड लेने नहीं आया है, वो सिक नॉर्मली एक बात कर रहे है, जो अगर हुई थी तो वो गलत थी, किसी के इनरवेर को लेकर सभी के सामने डिस्गस्टिंग कहना गलत था, और ये बात बुरी भी लगी होंगी, वेल कल से जब से मीडिया ने उठाय है दिव्या अगरवाल को लेकर नेहा वसीन के इनरवेर को लेकर सवाल तब से ही घर में गिब बन चुका है चर्चा का मुद्दा वही निशानत और राकेश भी दिव्या को ये समझाते हुए आयत ही नजर कि वो मांग ले नीहा से और जनता से माफी कि उन्होंने इस तरह की बाते करी वही पर एक बार फिर से अप्रती कर रहे हैं दिव्या को समझाने की पूरी कोशश अब देखना यह होगा दिलचस्त क्या प्रती के समझाने के बाद क्या दिव्या मांगे की नेहा से माफी आपको क्या लगता है हुमें comment कर ज़रूर बताए television की latest news और gossip के लिए हमारे चानल को subscribe ज़रूर करें